कि हमने सुहेल देभारती समझ पाटी अपने उत्तर पदेश को चार भागों में बाड़ दिया है पुरुवांचल, मद्यांचल, पस्चिबांचल और बुंदेलखन तो आज चारो प्रांतों की बैठक हम लोग कर रहे हैं यह पुरुवांचल की बैठक है, हमारा बादा में बुंदेलखन की मीटिंग हो रही है वहां अर्विंद राजबर गए हुए है, पस्चिम उत्तर पदेश में मेरट में मीटिंग हो रही है जहां डाक्टर संतोस पंडे जी गए हुए हैं पस्टिमांचल में जो मीटिंग हो रही है वहां हमारे निता गए हुए हैं यहां मैं खुद आया हूं पुरवंचल की मीटिंग लेने तो यह आगामी नगर निकाय की चुनाव और 2024 के चुनाव के मद्दे नजर यह अपने जबाब देना वो जबाब दिये हैं आजम खान से आपकी मुलाकात हुई थी आप तो जियन से बाहर है वह नहीं अभी तो कल हम लोगों का वह प्रेजेंटेशन था कल से सदन चल राया आज आज आपके सामने हैं विदान सबाद से खाली होंगे तो उमसे मिलेंगे है अब उनके बयान को हमने भी सुना है और नराज हो कर के कोई कहां जाएगा है पेट्र लौ डीजल के दाम हिए केंद्र और प्रदेश सरकार दोनों मिल करके ये देश और प्रदेश की जनता का धोती खोल के कपार पबानते हैं 60 रुपया से बढ़ा करके 97 रुपया डीजल गया था तो जब ये 37 रुपया कम करते तब नहीं माना जाता कि इन्होंने डीजल का दाम कम किया पेटोल का दाम 65 से 70 रुपया तक था अलग-अलग उसको बढ़ा के 100 पार किये उसको लाए 97 में उसको जब ले आते 70 रुपया लीटर देते तब मैं मानता ना कि कम किये हैं यह तो दाम बढ़ा करके पैसा कलेक्ट कर ले रहे हैं जब इनका काम हो जा रहा तो छोड़ दे रहे हैं चार रुपया रहा दे रहे हैं दुर रुपया रहा दे रहे हैं पांच रुपया रहा दे रहे हैं उस रहा से क्या फाइदा है अब तो चुनाव बीत गया ने अब 2024 आएगा तो फिर रासन काड नया बनेगा अब पिछली बार महिलाओं के लिए बना था अब इस बार खाली नौजवानों के लिए बनेगा ते कियेगा वो रासन काड बनाएंगे फिर किसान प्रधानमंत्री किसान नीधी फिर देंगे अ बहुत बुरा है आप जो रक्षक ही भक्षक बन गए हैं